वैसे तो आपने अपने घर में लौकी बहुत तरह से बना करके खाई होगी, पर आज हम एक बिल्कुल नए और यूनिक तरीके से लौकी बनाकर तैयार करेंगे, जिसे देखते ही सब पूछेंगे आपने ये कैसे बनाया। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए मैंने एक लौकी लिया है जिसका वजन लगभग 400 ग्राम है। लौकी खरीदते समय हमें ध्यान रखना है, लौकी कच्ची होनी चाहिए। इस तरह से थोड़ा सा नाखून लगा करके देख लें, नाखून इसके अंदर जा रहा है, इसका मतलब लौकी हमारी कच्ची है। अब इस लौकी को मैंने साफ धो लिया है और धोने के बाद लौकी का हमें आगे वाला और पीछे वाला पार्ट काट लेना है। अभी इस तरह से हम पीलर से छील लेंगे या आप चाहो तो चाकू से भी छील सकते हैं। जिस तरह से आपको इजी लगता हो आप इसे छील करके तैयार कर सकते हैं। लौकी जब कच्ची होती है तो फटाफट छिल जाती है। इस तरह से हमने पूरी लौकी को छील लिया है। छिलकों को अभी अलग कर लेंगे। अब इस लौकी को हम तीन पार्ट में काट लेंगे। लगभग एक ही साइज के तीन पार्ट कर लिए हैं। इस समय आप ध्यान रखें, यदि लौकी के अंदर बीज हो तो आप उसे निकाल सकते हैं। और इस तरह से लौकी का गुदा हम निकाल लेंगे। इस गुदे को हमें फेंकना नहीं है, इसको हम इसी रेसिपी में यूज करेंगे। दूसरे साइड से इसी तरह से चाकू डाल करके निकाल लेना है। लौकी हमारी कच्ची है इसीलिए इजीली निकल जाएंगी। इस तरह से हमने पूरा निकाल लिया है। आपको होल दिख रहा है, इसके आर पार होल हो गया है। आप पीलर डाल के निकाल सकते हैं या चम्मच डाल के भी निकाल सकते हैं, दोनों से आराम से निकल जाएगा। इस तरह से पूरी लौकी में से हमने गिर निकाल लिया है। इसको हम साइड में रख देंगे और इसके ऊपर थोड़े होल कर लेंगे। कोई फोक लेके, चाकू लेके या टूथपिक लेके किसी से भी आप होल कर सकते हैं। हल्के हल्के होल कर लेना है, जिससे लौकी अंदर तक अच्छे से पक जाएगी। अब सभी लौकी के ऊपर हमने इस तरह से होल कर लिए हैं। होल करने के बाद में इस तरह से हमें हाथ में थोड़ा सा नमक लेना है और लौकी के ऊपर स्मूथली लगा देना है, जिससे लौकी हमारी काली नहीं पड़ेगी। इस चीज़ का आप ध्यान रखें, नमक हमें थोड़ा सा ही लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। हल्का सा नमक मैंने लिया है, लगभग एक चिमटी जितना नमक है, और अंदर तक भी नमक लगा लेना है। हल्का सा नमक सभी जगह लग जाना चाहिए। इस तरह से नमक लगा के हमने रख दिया है। अभी इसे हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पर मैंने आधा कप चना दाल ली है, जिसको मैंने दो घंटा पहले भिगा करके रख दिया था। दाल हमारे अच्छी भीग करके तैयार हो गई है। नाखून लगा के तोड़ेंगे तो दाल अच्छे से टूट जाएगी। इस तरह से अच्छे से भिगी हुई दाल होनी चाहिए। अब इस दाल को हम साइड में रख देंगे। अब सबसे पहले मिक्सी के जार के अंदर जो लौकी के हमने पीस निकाले हैं उसको हम डाल देंगे। इस समय आपको ध्यान रखना है, यदि आपके लौकी के अंदर के बीज पक्के निकले हैं उसे हमें अलग कर लेना है। पक्के बीज खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। लौकी का गुदा हमने अच्छे से पीस लिया है। अभी इसके अंदर हम दाल डाल देंगे। इसी के साथ इसमें दो हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची को भी मैंने रफली तोड़ लिया है। आधा इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, जिसको भी मैंने बड़ा बड़ा ही काट लिया है। हाफ टी स्पून जितना मैंने साबुत धनिया लिया है, ये भी इसमें डाल देंगे। अभी इसमें हम कुछ मसाले डाल देंगे। हाफ टी स्पून जितनी लाल मिर्ची डाल देंगे और क्वार्टर टी स्पून जितना हल्दी डाल देंगे। हाफ टी स्पून जितना नमक डाल देंगे और हाफ टी स्पून जितना ही जीरा डाल देंगे। अभी इसमें हम लगभग दो टेबल स्पून जितना पानी डाल देंगे और ढक्कन लगा करके इसे पीस लेंगे। अभी इसमें दो टेबल स्पून जितना पानी और डाल देंगे।
पानी हमेशा थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। इस तरह से दाल हमारी अच्छे से पिस के तैयार हो गई है। बहुत ज़्यादा महीन भी नहीं है और मोटी भी नहीं है। इतना पीसने में लगभग हमारे चार टेबल स्पून जितना पानी लगा है। अब इस दाल को हम एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे। तो आप देख पा रहे हैं दाल हमारी बहुत ही स्मूथ पिस के तैयार हुई है। इस तरह का टेक्सचर होना चाहिए। गाढ़ापन भी हमें इतना ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं रखना है। यदि पीसते समय आपके पतला हो गया हो तो उसमें थोड़ा सा बेसन डाल सकते हैं। लास्ट में इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लौकी की आपने वैसे बहुत सारी रेसिपीज बनाई होगी और इस तरह की नहीं बनाई होगी जिस तरह से मैं आपको बनाना बता रही हूँ। अब जिस लौकी को हमने नमक लगा के रखा था उसको वापस ले लेते हैं और इस पेस्ट को हम साइड में रख देंगे। अब इस लौकी के अंदर ये मसाला हम भर लेंगे। जो दाल का मसाला हमने बनाया है ये भरना है। आप चम्मच से डाल सकते हैं, आप चाहे तो हाथ से भी डाल सकते हैं। मसाला बहुत ही सॉफ्ट है इसलिए आराम से भर जाएगा। दूसरे साइड में हमें हाथ रख देना है जिससे मसाला हमारा बाहर नहीं निकले। दबा करके इस तरह से आप भर लें, अंदर से कहीं भी खाली नहीं रहना चाहिए। यदि मसाला गीला होगा तो बाहर निकलने लग जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं घोल हमारा परफेक्ट था, इसीलिए बाहर नहीं निकल रहा है। इस तरह से दाल को हमने अच्छे से भर लिया है और दिखने में कितना सुंदर लग रहे हैं। अभी इसको हम साइड में रख देंगे। इसको पकाने के लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन में लगभग दो कप जितना पानी डाल देंगे। दो कप पानी लगभग 500 ml है। अभी इसके अंदर हम एक रिंग रख देंगे। यदि आपके पास इस तरह से रिंग नहीं हो तो आप कोई भी बाउल रख सकते हैं या कोई प्लेट भी रख सकते हैं, पर वो किनारी वाली होनी चाहिए। अभी इसके अंदर हम छलनी रख रहे हैं, इसलिए छलनी थोड़ी सी पानी से ऊपर रहनी चाहिए। इस तरह से हमने चालनी को रख दिया है। गैस को हम चालू कर देंगे। अब जिस लौकी को हमने भर करके रखा है वो इसके अंदर रख देंगे। अभी इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा करके इसे हम स्टीम कर लेंगे। अभी इसे स्टीम करते हुए लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं। एक बार इसको खोल के देख लेते हैं। आप कोई भी टूथपिक ले सकते हैं या चाकू ले सकते हैं। इस तरह से हमें डाल करके देख लेना है। ये स्मूथली इसके अंदर जा रहा है, मतलब ये है कि लौकी हमारी अच्छे से पक गई है। लौकी पक जाती है तो टूथपिक इसके अंदर इजीली चली जाती है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और इसको निकाल करके हम साइड में रख देंगे। गरम गरम को हम यूज़ नहीं करेंगे। जब तक लौकी ठंडी हो रही है उतनी देर में हम एक पैन के अंदर दो टेबल स्पून जितना घी ले लेते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पर तेल भी ले सकते हैं और घी या तेल आप अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। गैस को हम चालू कर देंगे। अभी घी हमारा गर्म हो गया है, आँच को इस समय हम धीरे कर लेंगे। सबसे पहले इसमें हम आधा छोटा चम्मच जितना जीरा डाल देंगे और क्वार्टर छोटा चम्मच जितना हींग डाल देंगे। जीरा भी हमारा अच्छे से पक गया है। ये रेसिपी हमारी बहुत ही सिंपल तरीके से बनके तैयार हो जाती है। दो मैंने हरी मिर्ची ली है जिसको मैंने छोटा छोटा काट लिया है, ये भी इसमें डाल देंगे।
आँच को इस समय हमें धीरे ही रखना है। धीरे आंच में इन सबको पकाना है। इसी के साथ मैंने सात आठ कड़ी पत्ते लिए हैं, ये भी इसमें डाल देते हैं। और एक टीस्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है, ये भी इसमें डाल देंगे। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसकी जगह पे अदरक को कद्दूकस करके डाल सकते हैं या अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अभी मिर्ची और अदरक हमारे अच्छे से पक गए हैं, अभी इसमें हम प्याज डाल देंगे। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसको मैंने छोटा छोटा काट लिया है, ये इसमें डाल देंगे। यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने एक टेबल स्पून जितना कसूरी मेथी लिया है, ये भी इसमें डाल देंगे। इसका फ्लेवर इसमें अच्छे से बैठ जाएगा। प्याज को हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाएँगे, हल्का ट्रांसलूसेंट दिखने लग जाए इतना ही हमें पका के तैयार करना है। ज़्यादा कलर चेंज हो जाता है तो अच्छा नहीं लगता है। जब तक प्याज पक रहा है तब तक हमने एक बाउल के अंदर थ्री फोर्थ कप जितना दही लिया है। दही के अंदर कुछ मसाले डाल देंगे। एक टीस्पून जितना लाल मिर्ची डाल देंगे। ये कश्मीरी लाल मिर्ची है, इसका कलर बहुत अच्छा आता है, तो ज़्यादा तीखी नहीं होती है। यदि आप तीखा कम खाते हैं तो मिर्ची कम डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच जितना इसमें हम हल्दी डाल देंगे और एक छोटा चम्मच जितना इसमें हम धनिया पाउडर डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच जितना ही नमक डाल देंगे। ये काम हमें पहले से ही करके रख देना है। ये सब मिक्स करके डालेंगे तो दही हमारा फटेगा नहीं। दही को हमें अच्छे से फेंट लेना है, क्योंकि दही के अंदर जो गुठलियाँ वगैरह होगी वो सब मिक्स हो जाएगी। यहाँ पर मैंने फ्रेश दही लिया है, यदि आप खट्टा दही लेते हैं तो थोड़ा कम लेना है। सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी साइड में हमारे प्याज भी हल्के ट्रांसलूसेंट दिखने लग गए हैं और काफ़ी सॉफ्ट भी हो गए हैं। अभी जो दही का मसाला हमने बनाया है ये इसमें डाल देंगे। आँच को इस समय वापस तेज कर लेना है। दही का मसाला बनाने के बाद में हमें जल्दी जल्दी चलाना है। जल्दी जल्दी चलाएँगे तो दही फटेगा नहीं, नहीं तो दही फट जाता है। दही डालने के बाद में हमने दो मिनट तक पका लिया है। दो मिनट के बाद में इसमें हम थोड़े से हरे धनिया डाल देंगे। इस समय धनिया डालने से सब्जी में टेस्ट अच्छा आता है। पूरे मसाले के अंदर कसूरी मेथी और धनिया का अच्छा फ्लेवर आ जाता है। मसाला को पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो गए हैं। पाँच मिनट में आप देख पा रहे हैं मसाला हमारा अच्छे से पक गया है और पूरा घी भी इसमें से छूट गया है। अभी इसमें हम थोड़ा पानी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने दही वाला बाउल ही लिया है। अभी इसमें एक कप जितना पानी डाल देंगे। जो मसाला इसके अंदर चिपका हुआ है वो भी इसमें आ जाएगा। मसाला वेस्ट भी नहीं होगा और इसकी ग्रेवी भी बन जाएगी। अभी आप देख पा रहे हैं ग्रेवी में अच्छा उबाल आ गया है। अभी इसको हम उबलने देंगे। इतनी देर में हम वापस लौकी को देख लेते हैं। लौकी हमारी अच्छे से ठंडी हो गई है। ठंडी होने के बाद में लौकी को हमें इस तरह से काट लेना है। आधा आधा इंच का लगभग पीस हमें काटना है। जो दाल हमने इसके अंदर डाली है वो अच्छे से जम गई है। बनाते समय आपको लग रहा होगा दाल इसके अंदर डाल रहे हैं वो निकल जाएगी, पर यह निकलती नहीं है। दाल इसके अंदर अच्छे से पक गई है और इसमें फिक्स भी हो गई है, जिस कारण से लौकी की सब्जी का स्वाद बहुत अच्छा आएगा।
यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें ज़रूर बताएं। यदि आपको अच्छी लग रही है तो आप इसे लाइक करें। यदि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं आप हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे जब भी हमारा नया वीडियो आएगा आपके फ़ोन में घंटी बज जाएगी। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे पेज को follow कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे हैं लौकी के ऊपर हमने खड्डे किए थे, जिस कारण से लौकी हमारे अंदर तक अच्छी पक गई है। लौकी एकदम सॉफ्ट हो गई है। ऐसी लौकी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। जब भी मेरे घर में ये बनाती हूँ, कभी गेस्ट वगैरह आते हैं तो गेस्ट भी हमेशा पूछते हैं ये सब्जी आपने कैसे बनाई। जब तक हमने लौकी काटा तब तक धीरे धीरे आंच में ग्रेवी भी हमारी अच्छे से उबल करके तैयार हो गई है। अभी लौकी को इसमें हम डाल देंगे। लौकी तो वैसे भी हमारी पकी हुई है, इसलिए इसको ज़्यादा नहीं पकाएंगे। तीन चार मिनट इसे हम और पका लेंगे, जिस कारण से लौकी मसाले को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगी। अभी पाँच मिनट तक सब्जी को मैंने और पका लिया है। पाँच मिनट में सब्जी अच्छे से रसीज गई है और धीरे धीरे पड़े पड़े और भी ज़्यादा रसीज जाती है। अभी इसमें हम आधा छोटा चम्मच जितना गरम मसाला डाल देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। तो आप देख पा रहे हैं सिर्फ मैंने इसमें दो सब्जियों का इस्तेमाल किया है। सिर्फ दो सब्जियों में ये बहुत ही यूनिक सब्जी बन करके तैयार हो गई है। तो आप भी अपने घर में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। फिर मिलेंगे ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।